नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है Maharshi Classes में। दोस्तों, कक्षा आठ में हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत में से कबीर की जो साखियाँ है हम देखने के लिए जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं कबीर की साखियाँ। दोस्तों, कबीर के बारे में उसका जो जीवन परिचय है वो मैंने पहले भी दिया है, इसलिए यहाँ ज़्यादातर कबीर जी का जीवन परिचय हम नहीं देखेंगे, लेकिन मैं इतना बता देता हूँ कि उनका जो समय काल था तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी से लेकर 1518 तक उसका समय काल था। और वे काशी में जन्मे थे और वो निरक्षर थे, लेकिन उसके पास जो ज्ञान था, कबीर जी के पास जो ज्ञान था वो किसी भी विद्वान से कम नहीं था। दोस्तों, कबीर जी एक मस्त मौला और फक्कड़, फक्कड़ बोलते हैं ना, फक्कड़ गिरधारी, ऐसे फकीर थे। और मध्ययुगीन महान पुरुषों में या महान संतों में कबीर जी का नाम बड़े ही आदर और सम्मान के साथ लिया जाता है। दोस्तों, कबीर जी को एक क्रांतिकारी समाज सुधारक के रूप में भी जाना जाता है। दोस्तों, इस चैप्टर में कबीर जी की कुल मिलाकर पाँच साखियाँ दी गई है। दोस्तों, तो आइए दे, देखते हैं कबीर जी की साखियाँ। पहली साखी में कबीर जी कहते हैं, जाति न पूछो साध की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ा रहन दो म्यान कबीरा, पड़ा रहन दो म्यान। जाति न पूछो साध की, साध माने साधु, किसी भी साधु की जाति मत पूछो, पूछ लीजिए ज्ञान, उसके पास कितना ज्ञान है वो पूछो। मोल, मोल माने प्राइस, कीमत, मोल करो तरवार का माने तलवार, मोल माने मूल्य, कीमत, तरवार, तलवार, पड़ा रहन दो म्यान। म्यान में क्या रखा है? म्यान तो तलवार की रक्षा करता है, तलवार हमेशा म्यान में रखते हैं। तो कबीर जी ये कह रहे हैं कि किसी भी साधु की जाति नहीं पूछनी चाहिए, हमें उसको कितना ज्ञान आता है ज्ञान पूछ लो भाई। किसी भी जाति का साधु हमें क्या लेना देना है। और साधु कोई भी हो, किसी भी प्रकार के उसने कपड़े पहने हो, किसी भी प्रकार के वो वस्त्र पहनता है, टीका लगाता है, टीका तिलक करता है, कैसी जप मालाएँ करता है, क्या करता है, बस साधु है ना, इनफ है। उसकी परख कैसे होती है कि ये आदमी साधु है? तो कपड़ों से या टीका तिलक से या जपमाले से वो सब बातें अलग है, लेकिन उसके पास किस प्रकार का कितना आत्मा परमात्मा का, भगवान का, ब्रह्म का, जीव का, जगत का क्या ज्ञान है, उसे पूछ लो एक बार, उससे पता चल जाता है। जाति न पूछो साधु की, है? उसको ज्ञान के बारे में क्या पता है, भगवान के बारे में क्या पता है, जीव जगत और जगदीश के बारे में क्या पता है, वो पूछ लो तो वो साधु है या नहीं निश्चित हो जाता है। तलवार का मोल करना चाहिए, तलवार की धार कितनी है, मतलब तलवार की कीमत है, उसके म्यान की नहीं दोस्तों। तो कबीर जी यहाँ कह रहे हैं किसी व्यक्ति से उसकी जाति या वर्ण हमें पूछना नहीं है, उसके अंदर वो कितना जानता है ये पूछ लो। वह ज्ञान जो जीवन को उच्च बना देता है, भगवान के पास ले जाता है, भगवान के समीप रहने को बाध्य कर देता है, ऐसा ज्ञान साधु के पास है, वो पूछ लो। तलवार का ये एग्जाम्पल दिया है कबीर जी ने कि हमें तलवार का मोल भाव करना चाहिए। म्यान को कोई पूछता नहीं है। हाँ, यदि म्यान तलवार की रक्षा करता है, बात सही है, लेकिन तलवार ही मुख्य होती है। जैसे ज्ञान मुख्य होता है, साधु की जाति नहीं, उसी प्रकार से तलवार का जो म्यान है वो महत्वपूर्ण नहीं है, तलवार का महत्व है। तो दोस्तों ये थी पहली साखी। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और मिलते हैं साखी नंबर दो में।